हेलो एन वेलकम फ्रेंड मेरा नाम है जावेद आप देखने हैं हेलफुला से यूट्यूब चानल दोस्तों इंडिया की पहली सेमी हाई स्पीड ट्रेन वंदे भारत एक पर दिल्ली से वारारसी के बीच चल रही है दूसरे रूट के बारे में अभी confusion था कि किस रूट पर चलाई जानी है दिल्ली से कट्रा वाले रूट पर इसका trial भी किया गया था जो की काफी ज़्यादा सफल रहा था अब दोस्तो इसका time table आ गया यानि की Indian railway ने इसको हरी जण्डी देती है तब ही इसका time table आया है और इसका किराया भी आपके सामने आ गया है दोस्तों इस वीडियो में मैं पूरी जान करी दूँगा तो ये वीडियो लास तक ज़रूर देखेगा आपके लिए काफिस जादा helpful होगा आगे बलने से पहले प्यार वार रिक्वेस करना चाहूंगा अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर क दिलि से लुधीना के बीच 120 और 130 की स्पीड से चलेगी और लुधीना से कट्रा के बीच 75 से 80 की स्पीड में ये ट्रेन चलेगे इस तरह इसकी आवसत स्पीड 82 क्लोमेटर प्रतिगंटे की रफतार से हो जाएगी और यहां पर इसको और भी विसतार्व बताने के लिए होता है उसके अंतर 14 डब्बे लगेंगे और जिसमें की 936 सीटे होंगी जबकि एक्जेक्यूटिव क्लास में दो डब्बे लगाए जाएंगे और 104 सीटे होंगी चेयर का किराया जो होगा वो लगबख 1600 रुपे के आसपास होगा और एक्जेक्यूटिव क्लास का जो किराया होगा वो लगबख 3000 रुपे के आसपास होगा दिल्ली से कट्रा सुबा 6 बजे चलेगी और 2 बजे कट्रा पहुँचेगी 3 बजे कट्रा से चलेगी राद 11 बजे दिल्ली पहुँचेगी और इसका जो stoppage होगा वो अमबाला कैंट, लुधियाना और जम्मु तवी होगा दोस्तो तो इस वीडियो में इतनी ही जानकारी है दोस्तो अभी date final नहीं हो पाई है तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, ये जानकारी कैसे लगी, comment box में ज़रूर बताएगा अच्छी लगी हो तो वीडियो को like, share और channel को subscribe ज़रूर कलिएगा मिलते हैं नहीं वीडियो में नहीं information के साथ, thank you so much for watching